मद्यप्रदेश की वेवसाइक राजधानी कहे जाने वाले शहर इंदौर में मुख्या आयुक्त सेंट्रल एक्साइज एंड सीजी एस्टी भुपाल वीके सकसेना ने निरिक्षन किया इस दोरान उन्होंने ट्रेड यूनियन के पदाधिकारियों और टेक्स प्रेक्टिशनर से मुलाकात कर विभिन बिंदों पर चर्चा की निरिक्षन के दोरान वीके सकसेना ने स्टेट जीएस्टी के दफ्तर पहुँचकर स्टेट के अधिकारियों से मुलाकात की वहीं वीके सक्सेना ने चर्चा के दौरान पदादिकारियों और टेक्स प्रैक्टिशनर से GST को लेकर विस्त्रित रूप से चर्चा की वहीं पदादिकारियों ने समस्याओं को संग्षिप्त रूप से मुख्यायुक्त के सामने रखा इस दौरान पदादिकारियों ने रिटर्न में होने वाली गलती रिवाइस करने की सुवधा के साथ ही विक्रेता की लाइबिलिटी भी हटानी की मांगी। वही मुख्यायुक्त ने समस्याओं का निराकरन भी किया। इसके एकिहास में इसे अच्छा कानून आज तक अभी बना नहीं है। पॉर्टली पारदर्थी व्यवस्ता है। बैसिकली क्या समस्याओं आपने हैं। समस्याओं को लेके हैं मेजर। वैसे पॉर्टल की गल्कियों की वज़े से पॉर्टल चलता नहीं है आखरी दिनों में। उसके दो दिन दिल्य हो गया तो जापारी उसके विलंसुल उसको भुगतना पड़ती है। नियम इतने हार्श हैं। जोरान मुख्यायुक तवीके सकसेना ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि अभी तक पूरे देश से 35,000 करोड टेक्स आ चुका है। वही मध्यप्रदेश ने भी अभी तक 600 करोड टेक्स प्राप्त किया है। इस दोरान उनोंने सभी लोगों से टेक्स समय पर भढ़ने की अपील की है। और बिजनस को अगर हम कॉफर्टरबल नहीं रखेंगे तो हमारा काम कैसे होगा। वही हमारा रिबन हो आना है। तो उनकी समस्याओं का समाधान लगातार जारी है। अगर ये मैं कहूंकि दो साल पाद समस्याओं नहीं होगे तो इभी ठीक नहीं होगा। समस्याओं तो हमेशा रहती है। सेंटल एक्साइज 1944 का आएक्ट है और अभी दो साल पहने तक समस्याओं उसमें आ रही थी। तो कुछलब उस तो समस्याओं बनी ही रहती है जोटी सिस्टम का हिस्सा है। Bureau Report, JSR Times, Indoor